स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Jaspal ji K tech में। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब करें और शेयर करें। आज की वीडियो हमारी रहने वाली है मध्य प्रदेश राज्य सहकारी बैंक को लेके। तो MP apex bank recruitment जो है वो आपकी निकली हुई है, जिसके लिए आप अप्लाई 6 अगस्त से लेके 5 सितंबर तक अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। तो मध्य प्रदेश राज्य सहकारी बैंक जो है उन्होंने वेरियस वैकेंसीज जो है वो निकालनी है, ठीक है, असिस्टेंट मैनेजर की, बैंकिंग असिस्टेंट की। तो आप उसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। टोटल जो वैकेंसीज है आपकी वो है 197, ठीक है जी। जो आपकी इनकी WEBSITE है वो है apex bank डॉट इन। ये आपका स्पेस नहीं है, apex bank एक साथ है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो है इनकी WEBSITE है, आगे आपको लिंक डायरेक्ट जो है वो अप्लाई करने का लिंक मिल जाएगा। 6 अगस्त से लेके 5 सितंबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको हर एक जो आपकी वैकेंसी है उसके ई नोटिफिकेशन जो है वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। बैंकिंग असिस्टेंट की पीडीएफ आपको यहाँ से मिल जाएगी। कैडर ऑफिसर में डाउनलोड पे क्लिक करके आप इनकी नोटिफिकेशन जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। असिस्टेंट मैनेजर में जो आपका डाउनलोड दिया हो, यहाँ से आप असिस्टेंट मैनेजर की क्वालिफिकेशन वगैरह जो है वो सब आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो जो एप्लीकेशन फ़ीस रहने वाली है वो है 1200 जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए। एससी एसटी के लिए जो फ़ीस है वो है 900 रुपये, ठीक है। जो आपकी इसमें एज और एलिजिबिलिटी है वो क्या है, तो जो एज इसमें रहेगी वो 18 से 35 ईयर्स है, ठीक है। तो जो भी जिनकी भी एज 18 से 35 है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट 5 सितंबर है। तो कैडर ऑफिसर की जो है वो 95 वैकेंसीज़ है। इसमें आपने ग्रेजुएशन की होनी चाहिए आ, किसी भी फील्ड में, या फिर आपने एमबीए करी हो, M B com, B com, P G, C A, तो वो सब जो है वो कैडर ऑफिसर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बैंकिंग असिस्टेंट के लिए जिन्होंने ग्रेजुएशन की और कंप्यूटर कोर्स किया है वो अप्लाई कर सकते हैं। असिस्टेंट मैनेजर के लिए कौन अप्लाई करेगा, तो असिस्टेंट मैनेजर के लिए जो है वो जिन्होंने ग्रेजुएशन करी हुई है कंप्यूटर साइंस और IT में, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। असिस्टेंट मैनेजर के लिए 23 इनकी वैकेंसीज़ हैं, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसेस आपका क्या रहने वाला है, रिटन एग्ज़ाम होगा, पर्सनल इंटरव्यू है सिर्फ कैडर ऑफिसर्स के लिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी और मेडिकल एग्जामिनेशन जो है वो इसमें होगा आपका, ठीक है। तो ये सब जो है वो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे अप्लाई लिंक पे जो है वो आप क्लिक करके आप ऑनलाइन अप्लाई यहाँ से कर सकते हैं। तो आपका सिंगल एग्ज़ाम इसका रहना, सिर्फ कैडर ऑफिसर के लिए जो है इनका इंटरव्यू होगा, बाकी किसी भी पोस्ट के लिए नहीं है। तो जिन्होंने भी IT में जो है वो ग्रेजुएशन करी हुई है या कंप्यूटर साइंस में ग्रेजुएशन की हुई है वो जो है वो असिस्टेंट मैनेजर के लिए एलिजिबल हैं, तो वो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी भी एलिजिबल हैं बाकी पोस्ट के लिए, लेकिन जो असिस्टेंट मैनेजर की है वो स्पेशली सिर्फ कंप्यूटर साइंस और आईटी वालों के लिए, ठीक है। तो ये आपकी इन्होंने लेटेस्ट वैकेंसीज निकाली है मध्य प्रदेश apex bank ने। तो जिन्होंने अप्लाई अभी तक नहीं किया है वो जाके अप्लाई करें। लास्ट डेट आपकी पाँच सितंबर इसमें रहने वाली है। सो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।